हाय फ्रेंड्स, दीपिका की रसोई में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मटर मसाले की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए आइए बनाना शुरू करते हैं। मटर मसाला बनाने के लिए दो कप हरी मटर के दाने, दो मीडियम साइज़ का प्याज रफली चॉप किया हुआ, हरी धनिया, छः से सात लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक टीस्पून गरम मसाला, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टमाटर, एक हरी मिर्च, दो तेज पत्ता, स्वाद अनुसार नमक, तीन से चार टेबल स्पून तेल, दो टेबल स्पून बारीक कटा हुआ प्याज। अब हम एक जार लेंगे और इस जार में हम प्याज को ट्रांसफ़र कर लेंगे। अदरक को हम रफली चॉप करके डालेंगे। लहसुन को ऐसे ही डाल देंगे। धनिया, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा पानी डालकर हम इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमारा फाइन पेस्ट तैयार है। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसी जार में हम टमाटर का भी पेस्ट तैयार कर लेंगे। टमाटर को भी हम काट के डालेंगे ताकि हमारा पेस्ट जल्दी से तैयार हो जाए। हम इसका बहुत पतला पेस्ट नहीं तैयार करेंगे, हल्का दरदरा रखेंगे और मिर्च को भी इसी में काट देंगे। ये देखिए, इस तरह से पेस्ट को तैयार करना है। इसे बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करेंगे, बस इसी तरह दरदरा रहने देंगे। अब हम एक पैन लेंगे और इस पैन में हम तेल डाल देंगे। तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें तेज पत्ता डाल के थोड़ा सा इसे हम भून लेंगे। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और इसे गुलाबी होने तक भून लेंगे। हमारी प्याज जल्दी भून जाए, इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसे हम बहुत ज़्यादा गुलाबी नहीं करेंगे। बहुत ज़्यादा गुलाबी करने से प्याज का टेस्ट जला जला सा आता है। हमारी प्याज गुलाबी हो गई है और जो हमने मसाला तैयार किया था उसे हम इसमें डाल देंगे।
हम ये मसाले वाले पेस्ट को तब तक भूनेंगे जब तक कि ये तेल ना छोड़ दे। ये देखिए मसालों ने तेल छोड़ दिया है। अब हम इसमें जो हमने टमाटर का पेस्ट तैयार किया था उसे डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके चला लेंगे। अब हम इसमें नमक ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार और इसे दो से तीन मिनट हम अच्छे से भून लेंगे। नमक हमने इस समय इसलिए डाला है ताकि हमारा टमाटर जल्दी से पक जाए। ये देखिए हमारा टमाटर भी भुन गया है। अब हम इसमें मटर डाल देंगे। हम इसे धीमी आंच में एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेंगे ताकि मसाले का फ्लेवर मटर में अच्छे से आ जाए। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन को ज़रूर दबाइए जिससे कि लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंच पाए। ये देखिए हमारी मटर भुन गई है। हम इसमें थोड़े से अदरक के टुकड़े डाल रहे हैं। ये ऑप्शनल है, आप चाहे डालें चाहे ना डालें। इसे हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें एक से डेढ़ कप पानी ऐड करेंगे। आप चाहे तो पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम इसे ढककर मीडियम आंच में तब तक पकाएंगे जब तक हमारी मटर पक ना जाए। ये देखिए हमारी मटर पक गई है। अब हम गैस को बंद करेंगे। अब हम इसमें धनिया डाल देंगे। ये देखिए मटर मसाला तैयार है।
इसे बनाकर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। मैं अपनी नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ फिर से मिलूंगी। Thank you.